अभर नंथे यह टॉब हुआ तो आज कर सूर्क टापिक सब्सक्राइए हुआ पर्मिट की हैं तो पर्मिट की जब बात चल रही है तो हमें क्या-क्या circumstances follow करने होंगे, क्या-क्या चीजे हमें required होंगी, ठीक है, तो जो चीजे required होंगी, वो किसलिए होंगी, जैसे कि अब माल लिजिए, आपको confined space में work करना है, अब आपको confined space में work करना है, तो उस place पे आपको क्या-क्या चीजे लगेंगी काम करने के लिए, है न, तो जो काम करने के लिए जो सामान लगेगा, जैसे कि आपको confined space में क्या हो सकते है, oxygen level नहीं मिलेगा उतना, सांस लेने में problem हो सकती है, तो आपको BA set लेना होगा, है न, तो और भी ऐसे equipment रहते हैं, जो आपको bear करना बहुत ज़रूरी है, height पे work चल रहा है, तो आपको क्या-क्या चीजे ज़रूरी है, ठीक है, क्या-क्या equipment आप लेके जा रही है, कौन से ज़रूरी है, कौन से नहीं है, यह सारी बाते, ठीक है, हजाड यह वर्क प्लेस हो रहा है, तो इसके लिए आप safety रखने के लिए आपको जो work permit issue किया जाएगा, वो तब ही किया जाएगा, तब वहाँ पे पूरी तरीके से safety applicable हो, पूरी तरीके से safety prevent कराई जा रही हो, तब ही आपको वो work permit issue होगा, और work permit जो भी issue होगा, वो उसी person को issue होगा, जो उस work के बारे में, उस सारे काम के बारे में उसे knowledge हो, ठीक है, तो यह तो बात हो गई कि हमें जो industrial operations जो होते हैं, उसके risk conditions क्या-क्या होती है, conditions के अंदर वो work कर रहा है, जैसे कि high pressure पे कर रहा है, हाई temperature पे कर रहा है, यह सारी बाते हैं, ठीक है, तो यह circumstances क्या है, required हैं, जब हम permit issue करने जा रहे हो, ठीक है, अब इनका purpose क्या होता है, इसमें देखिए क्या होता है, कि अपन ensure कर रहे हैं, खुद को work जो भी हम कर रहे हैं, वो पूरा safest हो रहा है, और possible manner में हो रहा है, मतलब जो काम करने का तरीका है, वो बिल्कुल सही तरीके से जा रहा है, direction बिल्कुल सही जा रहा है, और जो safety है, वो भी बहुत अच्छे से maintain करी जा रही है, चीक है, permits जो है, वो इसी भी तरीके का accident जो है, नहीं होना चाहिए, जैसे कि 95% यही होता है, कि जब permit issue होने के बाद कोई work कर रहा है, और वो safety के साथ कर रहा है, carefully work कर रहा है, तो इस तरीके accident सामने नहीं आते हैं, ठीक है, नेक्स इसका क्या है, scope क्या है, permit system का, तो देखे, क्या होता है, major और minor maintenance जो है, वो जो है, वो पूरा level में आ जाता है, क्योंकि major और minor accidents जो है, उनको हम रोक सकते हैं, ठीक है, अब किसी entry, किसी confined space में entry कर रहे हैं तो उसके लिए क्या है, उसके लिए जो जो होने वाले खत्रे हैं, वो आपने पहली observe कर लिए, observe करें तो क्या किया आपने उसको eliminate किया, eliminate करने के लिए क्या किया, जो जो accidents अंदर आप जो जो चीज़े face करने वाले हैं, उसको पहली observe कर लिया गया, observe करने से यह हुआ, वो सारी चीज़ें आप आपको से तेज स्पीड में गाड़ी आ रही है और उसको नहीं पता हैं गड़ा खुद रहा और ऐसे accidents हो सकते हैं, तो उसके लिए आपने क्या safety रखिए क्या work permit issue किया, जो काम कर रहा है, क्या उसे experience है, ऐसे काम करने का, कैसे काम करना है, किस तरीके से उसको करना है, तब ही तो हो पाएगा, तो देखिए इसमें ये भी चीज़ से चलैर हो जाती है कि जो काम कर रहा है उसको काम की नॉलेज है और इस तरीके से अगर वर्क को तो एक्षिडन नहीं हो पाएगिए ऐसी तरीके से आपको किसी भी ह्ट वर्कत में घाना है वहां पर work करना है तो उधर के लिए आपको क्या क्या सेफटी रखनी है वो सारी चीज़े वर्क एठ हाइट कर रहे हैं अगर आप किसी भी हाइट पर work करने के लिए लोड़ेट करके ले जा रहे हैंतो वह आपको क्या क्या यूजबल चीज़े हैं क्या क्या नहीं है जो ट talent शвол स्टी कि जाती है और सबसे बड़ी चीज़ यह इसा वह डामस सका हो और आपने उनको वेर कर लिए उसके बाद अगर आप गिरते हैं तो वो को सपोर्ट ना करें तो यह सारी चीज़े भी वर्क पर्मिट के टाइम पर चेक आउट कर ली जाती है तो सरकम्टेंस यहीं है इसके सारे जब भी रिक्वाइड होता है वो इसलिए रिक्वाइड होता कि कोई भी काम अगर कोई भी करने जा रहा है किसी भी वर्क को करने जा रहा है तो उसको श्यारटी तो रहे कि यह काम बहुती सेफ तरीके से यहां पर हो सकता है तो यह जो एक टॉपिक है इसमें यहीं बताया गया है कि पर्मिट का मतलब असली यूज है क्यों क्यों इस्य एक्सिड़न्ट तो यह सारी बाते इसके नदर आती है यह है तो इस तरीके सो होने वाले accidents को रोकने के लिए तो questions भी बहुत help करते हैं जैसे कि danger आपको महां नहीं जाना तो यह सारी चीज़ें तभी कर दी जाती है जब permit issue हो रहा होता है जब permit issue होने के बाद जब work start हो जाता है उससे पहले यह सारे procedure follow कर दिये जाते हैं ठीक है तो यह मैंने आज आपको circumstances क permit is required take care so thank you